आपका इस वीडियो में स्वागत है। आप ये वीडियो देख रहे हैं तो मैं अज्यूम करके चलता हूं कि आपने पिछले तीन वीडियो देख लिए होंगे जिसमें मैंने इस मूवी को एक्सप्लेन किया है। नहीं देखा तो आप जाके देख सकते हैं, मैंने पूरी प्लेलिस्ट बना रखी है जिसमें अभी तक तीन वीडियो बना चुका हूँ। ये लास्ट वीडियो है शायद जिसमें हम एंडिंग को एक्सप्लेन करेंगे। आस्था कॉनरेड की ग्रिमोयर के साथ साथ इंपीरियल स्वॉर्ड को भी न्यूट्रलाइज कर देता है, जिससे एडवर्ड, जेस्टर और प्रिंसिया सब वापस से गायब हो जाते हैं, क्योंकि कॉनरेड ने आखिर उनको इंपीरियल स्वॉर्ड की ताकत से ही उनको रिवाइव किया था, उनको जिंदा किया था। नोएल की पावर वापस आ जाती है, वो वेलकरी वाले मोड में आके काफी सही फाइट करती है। ब्लैक बुल उसका साथ देते हैं और वो अपने दम पे एक फॉर्मर विजर्ड किंग को हरा देते हैं। समझ रहे हो ना, एक विजर्ड किंग को ब्लैक बुल ने हरा दिया, जबकि उस ब्लैक बुल में ना ही आस्था इंक्लूड है और ना ही यामी। अपनी ब्लैक बुल किसी से कम नहीं, देर से ही सही पर वो ताकतवर बनी गए और true meaning of team work जान ही गए। कॉनरेड अभी भी हार नहीं मानता और एक फॉरबिडन स्पेल यूज करता है जिससे वो मरते मरते इस क्लोवर किंगडम को भी तबाह करके जाएगा। अब समझे आप लोग कॉनरेड और अपने मैजिक नाइट की आइडियोलॉजी में क्या फर्क है। अपने हीरोज वो मर जाएंगे इस दुनिया को बेहतर बनाने में, पर इधर कॉनरेड क्या कर रहा है, अगर वो अपनी मन मुताबिक तो दुनिया नहीं बना पा रहा तो उसको अच्छी दुनिया भी पसंद नहीं है। वो लोगों का आंख छीनना चाहता है, वो लोगों को तबाह कर देगा। कॉनरेड इतना जिद्दी है, उतना ही आस्था भी होता है। आस्था का साथ देने के लिए पूरी मैजिक नाइट की टीम है, विजर्ड किंग है, सभी कैप्टन्स हैं। वो अपने भयंकर डेविल वाले मोड में आ जाता है, जबकि इसको इसकी भारी कीमत चुकानी पड़ेगी। यामी जूलियस को सुरक्षित आस्था के पास लेके जाता है। जूलियस आस्था को वही इंपीरियल स्वॉर्ड देता है जो फर्स्ट विजर्ड किंग ने बनाई होती है। जूलियस उसको कहता है ये तुमको राह दिखाएगी, इस देश का भविष्य तुम्हारे हाथों में है। और इंपीरियल स्वॉर्ड आस्था के हाथ में आती है। आस्था को सबका जादू महसूस होने लगता है, क्योंकि इंपीरियल स्वॉर्ड का यही स्पेशलिटी है, यही उसकी खासियत है कि वो लोगों का जादू इकट्ठा कर सकती है। इधर सब लोग आस्था को अपनी जादुई शक्ति देने को तैयार हो जाते हैं। हर एक बंदा अपना खूब सारा मैजिक देते हैं आस्था को, इवन नेक्ट भी। नेक्ट भी ब्लैक बुल का मेंबर है। ये काफी कम एपिसोड में दिखाया गया है तो कई लोगों को इसके बारे में नहीं पता होगा। नेक्ट भी डेविल का पावर यूज करता है और इसी ने आस्था को डेविल की पावर के बारे में बताया कि उसको डेविल की पावर को कैसे यूज करना है। नेक्ट जब से क्लोवर किंगडम में आया है वो आस्था को अपना खूब सारा माना दे रहा होता है, भले ही वो अपने होश क्यों ना खो दे। आस्था सबका मैजिक इंपीरियल स्वॉर्ड में इकट्ठा कर लेता है और कहता है हम साथ में सब लोग अपनी लिमिट को सरपास करेंगे। वो पूरी जान से कॉनरेड पे हमला करता है। कॉनरेड कहता है इंपीरियल स्वॉर्ड से तुम क्या ही कर लोगे, और आस्था अपनी एंटी मैजिक स्वॉर्ड और इंपीरियल स्वॉर्ड दोनों से ही उस पर हमला करता है। कॉनरेड इस देश को उसी नज़र से देखता है जैसी वो होती है। वो उसको जेन्युइन तरीके से बदलना नहीं चाहता, वो इस देश को ख़त्म करना चाहता है क्योंकि ये पूरी तरह से दूषित है, मैली है, गंदी है, बेकार है, जालिम दुनिया है। इसमें कॉनरेड की कोई गलती नहीं, उसके साथ हुआ ही ऐसा कुछ होगा जिससे वो इस रास्ते पे चला गया, पर ये कोई हल नहीं। इस देश के लिए कॉनरेड ने इतना कुछ किया, वही देश जब उसके साथ इतना बुरा करता है तो उसका दिमाग फिर जाता है। वो पूरी तरह से इस देश को ख़त्म करके एक नया देश बनाना चाहता है। वो कहता है, आस्था हट जाओ मेरे रास्ते से, मेरे को सबको बचाना है, इस देश को ख़त्म करके एक नया देश बनाना है। आस्था कहता है, सब कौन, किन सब लोगों को तुम बचाना चाहते हो? कॉनरेड कहता है कॉनरेड कहता है वो लोग जिनके साथ भेदभाव हुआ है, उन लोगों को जिनको इस समाज ने दबा के रखा है। जब कॉनरेड ये सब बोल रहा होता है तभी उसके गले में जिस लड़की का पेंडेंट, जिस लड़की का वो लॉकेट होता है, वो उसके गले से निकल जाता है। ये सीन ये दर्शाता है जो कॉनरेड की करीबी इंसान मरी थी, वो लड़की चाहे जो भी थी, मेरे हिसाब से उसकी बीवी थी, वो लड़की कभी नहीं चाहती थी कि कॉनरेड ऐसा कुछ करे, ऐसा रास्ता चुने। आस्था उसको ख़त्म कर देता है अपने एक फाइनल अटैक के साथ, ये कहते हुए कि तुम चाहे जिस भी घर में पैदा हुए हो, तुम एक कॉमनर हो या कोई और भी गरीब, भले ही तुम्हारे पास बिल्कुल भी मैजिक ना हो, तुम फिर भी वो बन सकते हो जो तुम चाहते हो, और ये मैं साबित करके दिखाऊंगा। कॉनरेड फाइनली समझ जाता है कि वो आस्था से हार गया एंड वो आस्था को कहता है प्लीज विजर्ड किंग जरूर बनना, और जैसी शांति और बिना भेदभाव वाली दुनिया तुम चाहते हो उसी की तरह अपने देश के साथ रहना। मरने के बाद कॉनरेड की आत्मा बाकी के उन्हीं तीन फॉर्मर विजर्ड किंग के साथ मिल जाती है। आस्था सबको बचा लेता है और मूवी के एंड में हमको दिखाया जाता है कि विजर्ड किंग सबको कॉनरेड के बारे में बता रहे होते हैं कि कॉनरेड एक दयालु इंसान था, खुश मिजाज था और काफ़ी ईमानदार भी। वो सबके लिए हमदर्दी रखता था, वो सबको बहुत प्यार करता था, कभी कोई भेदभाव नहीं करता था किसी के साथ, और वो भी आस्था की ही तरह था। कभी ना हार मानना ही मेरा जादू है। एक दिन रॉयल्टी, शाही घराने के लोग उसके साथ धोखा कर देते हैं, उसकी बीवी और उसके करीबी लोगों को, उसके सारे लोगों को मार देते हैं। जब से कॉनरेड एकदम बदल गया। जूलियस आस्था को थैंक्स कहता है कॉनरेड को रोकने के लिए। आस्था जूलियस से पूछता है कि मैं इंपीरियल स्वॉर्ड को इस्तेमाल कैसे कर पाया, जब मैंने अपनी एंटी मैजिक स्वॉर्ड से उस तलवार को न्यूट्रलाइज कर दिया था तो उसका जादू तो खत्म हो गया था। जूलियस कहता है कि पिछली पीढ़ी के विजर्ड किंग ने तुमको अपनी जादुई शक्ति दी। जब जूलियस ने उस इंपीरियल स्वॉर्ड को उठाया था, जब आस्था ने उस तलवार को डीमन स्कल से निकाल दिया था, तब जूलियस सारे पिछले विजर्ड किंग की आत्मा से मिल पाया जो उस इंपीरियल स्वॉर्ड में प्रेजेंट थी, मौजूद थी। वो उन सबको महसूस कर पाया था, उन सबकी आत्मा को महसूस कर पाया था, क्योंकि जूलियस भी खुद एक अपने में विजर्ड किंग है और उन सब पिछले विजर्ड किंग ने अपने मैजिक का कुछ हिस्सा आस्था को यूज करने दिया, जैसे कि हमने पिछले वीडियोस में ही देखा था। फर्स्ट विजर्ड किंग ने ये इंपीरियल स्वॉर्ड को फ्यूचर जनरेशन के लिए बनाया है। जैसे ही कोई भी विजर्ड किंग मरता है, उसकी सोल का एक हिस्सा इस इंपीरियल स्वॉर्ड में आके बस जाता है। उनका थोड़ा सा जादू का हिस्सा और उनकी आत्मा का हिस्सा इसमें बस जाता है, जिससे वो आगे आने वाली पीढ़ियों पर नजर रख सकें और सही इंसान के हाथ में ये तलवार आने से उनको राह दिखा सके, उनकी मदद कर सके। इस तरह से ये इंपीरियल स्वॉर्ड काम करती है। आपको ये सब कुछ जो मैं समझा रहा हूँ वो समझ आया कि नहीं, वीडियो में कमेंट करके बताइए।
आस्था को सब सपोर्ट करते हैं, आस्था जीत जाता है, कॉनरेड हार जाता है।
क्लोवर किंगडम में जितनी भी तबाही मची हुई होती है, उस पूरे क्लोवर किंगडम को दोबारा से रीबिल्ड किया जा रहा होता है। सब अपने काम में लगे होते हैं, मेहनत कर रहे होते हैं। आस्था आराम से लेट के कुछ सोच रहा होता है, तभी वहाँ पर यूनो आता है और कहता है, ओ तो तुम यहाँ पर आराम कर रहे हो? आस्था कहता है, मैंने बहुत काम किया है। एंड then वो यूनो से कहता है, कॉनरेड भी एक विजर्ड किंग था ना? यूनो कहता है, बिल्कुल नहीं। एंड विजर्ड किंग तो मैं ही बन के रहूँगा। आस्था कहता है, ऐसे कैसे? चलो दोबारा से मुकाबला करें। ट्रायम्फ में जो मुकाबला हो रहा था वो तो कैंसिल हो गया। अरे वही जो टूर्नामेंट हो रहा था ना, उसी की बात चल रही है। वहाँ पे कॉनरेड आ जाता है तीन फॉर्मर विजर्ड किंग के साथ, तो पूरा टूर्नामेंट कैंसिल हो जाता है। तो उसके बाद वो दोबारा से दोनों फाइट करते हैं, दोनों का रीमैच होता है, दोनों अपने फाइट करने के लिए रेडी हो जाते हैं, दोनों अपने अपने फॉर्म में आ जाते हैं और उसी के साथ ये पूरी मूवी यहीं समाप्त हो जाती है।
ये वीडियो कैसी लगी वो भी बताइए। इसी के साथ हमने ये पूरी मूवी एक्सप्लेन कर दी है। पूरी चार वीडियो लगी हैं इस पूरी मूवी को डिटेल में एक्सप्लेन करने में। डिटेल में जाने को तो मैं और भी डिटेल में जा सकता था, पर वीडियो इतनी बड़ी हो जाती, इतनी सारी वीडियो बन जाती, जो मेन मेन था मैंने सारा का सारा एक्सप्लेन कर दिया है। आपको कैसा लगा बताइए। हाँ, अब दोबारा से हम एपिसोड पे आ जाते हैं। मूवी तो हमने देख ही लिया है। तो भाई लोग, अगर आप में से कोई नया इस चैनल पर आ गया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना, और जिसने चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उसके लिए दिल और दिमाग से दोनों से थैंक यू. और मेरे को इंस्टाग्राम पे फॉलो कर लो मेरे से पर्सनली कनेक्ट करने के लिए। ग्रुप डिस्कशन के लिए टेलीग्राम को ज्वाइन करिए। जल्दी मिलेंगे नेक्स्ट एपिसोड में। जय हिंद।